क्या हाल है दोस्तों, वेलकम टू द चैनल. इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि कैसे हम लोग Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में python के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। विंडोज़ में हम लोग python को दो तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। पहला है कि माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को यूज़ करके और दूसरा है कि मैनुअली हम लोग python को python वेबसाइट से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से इंस्टॉल नहीं करूँगा, मैं मैनुअली python वेबसाइट से python को डाउनलोड करके उसको इंस्टॉल करूँगा और उसको सेटअप करूँगा। विंडोज़ के लेटेस्ट वर्जन में माइक्रोसॉफ्ट ने क्या किया है, विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में python और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के बीच में कुछ शॉर्टकट लगा के रखा है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, पहले उन शॉर्टकट्स को रिमूव करना है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे python को मैन्युअली python वेबसाइट से डाउनलोड करके इंस्टॉल करने वाले हैं। तो पहले हम लोग स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे CMD और कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करेंगे और यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे Python space minus minus version. इस कमांड के ज़रिए अगर हमारे Computer में python इंस्टॉल्ड है तो कौन सा वर्जन का python इंस्टॉल है उसे हम लोग देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे एंटर बटन प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे कहता है कि python यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। अगर आप लोग सिर्फ python यहाँ पे लिखोगे तो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को ओपन किया जाएगा, वहाँ से आप लोग python इंस्टॉल कर सकते हैं। या फिर आप लोग इस शॉर्टकट जो यहाँ पे इस मैसेज को दिखा रहा है इसको डिसेबल कर सकते हैं settings manage app execution aliases में जाके। तो यहाँ पे अगर हम लोग सिर्फ python लिखते हैं और एंटर बटन प्रेस करते हैं तो अभी माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को ओपन किया जाता है और यहाँ से हमें python को इंस्टॉल करने के लिए ऑप्शन दिया जाता है। पर मैंने जैसे आपको पहले कहा, हम लोग माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से इंस्टॉल नहीं करने वाले हैं, तो मैं अभी इस माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को क्लोज़ कर देता हूँ। तो पहले हमें क्या करना है, सेटिंग्स और मैनेज ऐप एग्जीक्यूशन एलियासेस में जाना है और ये जो शॉर्टकट है इसको रिमूव करना है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग सर्च करेंगे मैनेज ऐप एग्जीक्यूशन एलियासेस। हमें यहाँ पे सिस्टम सेटिंग्स देखने को मिलेगा, हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे और ये सेटिंग्स ऐप को ओपन करेगा और यहाँ पे हम लोग लास्ट में देख सकते हैं app installer Python dot E X E on है, हम लोग इसको ऑफ करेंगे। App installer Python three dot E X E ये भी ऑन है, हम लोग इसको ऑफ करेंगे और उसके बाद हम लोग इसको क्लोज करेंगे। अभी अगर हम लोग कमांड प्रॉम्प्ट में आके Python space minus minus version लिखते हैं तो अब ये कहता है Python is not recognized as an internal और एक्सटर्नल कमांड और एन ऑपरेबल प्रोग्राम। तो अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, python को python वेबसाइट से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं इस कमांड प्रॉम्प्ट को क्लोज कर देता हूँ और अभी हम लोग हमारे Computer में जो भी ब्राउज़र इंस्टॉल्ड है उसको ओपन करेंगे। मेरे Computer में माइक्रोसॉफ्ट एज है, मैं उसको ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे यूआरएल बार में हम लोग एंटर करेंगे python डॉट ऑर्ग और हम लोग इस वेबसाइट को ओपन करेंगे। हम लोग स्ट्राइट अवे डाउनलोड्स ऑप्शन देख सकते हैं और यहाँ पे जो लेटेस्ट वर्जन है उसको भी देख सकते हैं। हम लोग यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे और python के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड करेंगे। अभी यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो गया है और अगर मैं कर्सर को ये जो फाइल डाउनलोड हुआ है इसके ऊपर लेके जाता हूँ तो मुझे फोल्डर जैसा एक आइकॉन मिलता है जो कहता है शो इन फोल्डर। मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ तो ये उस फोल्डर को ओपन करता है जहाँ पे डाउनलोडेड फाइल्स को सेव किया जाता है। जनरली ये हमारा डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर रहता है। अभी python को इंस्टॉल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे अभी install Python और यहाँ पे अभी python का सेटअप ओपन हो गया है। यहाँ पे हम लोग use admin privileges when installing py dot E X E हम लोग इस चेक बॉक्स को चेक करेंगे और इसके साथ ही एक और चेक बॉक्स है जो कहता है add python dot E X E to path, इस चेक बॉक्स को भी चेक करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको चेक करने से हम लोग python को हमारे Computer में किसी भी फोल्डर से एक्सेस कर सकते हैं। तो अभी ये सब होने के बाद हम लोग इंस्टॉल नाउ ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर ये परमिशन मांगता है तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। अब ये python को यहाँ पे इंस्टॉल कर रहा है। अभी यहाँ पे python इंस्टॉल हो गया है। यह कहता है सेटअप वाज सक्सेसफुल। हम लोग यहाँ पे क्लोज के ऊपर क्लिक करेंगे और ये विंडो क्लोज हो जाएगा। अभी हम लोग स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे और कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करेंगे सी एम डी सर्च करके। और यहाँ पे अभी हम लोग क्या करेंगे, python का जो वर्जन हमने इंस्टॉल किया है उसको चेक करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे Python space minus minus version और यहाँ पे हम लोग एंटर बटन प्रेस करेंगे तो अभी जो python का वर्जन हमने इंस्टॉल किया है उसको हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप लोग यहाँ पे स्टार्ट बटन के ऊपर क्लिक करके python सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे python शेल और python I D L E ये सब देखने को मिलता है। तो इस तरह हम लोग Windows 11 ऑपरेटिंग सिस्टम में python के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं मैनुअली। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कर सकते हैं। अगर आप लोग कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए।